Himanshu Shekhar हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। लगातार पार्लियामेंट में जो चर्चा हो रही है, गतिविधियां हैं, उस पर नजर रख रहे हैं। हिमांशु, बड़ी तीखी, कम से कम अपनी जो भड़ास है या विरोध है उसको विपक्षी दल रखते हुए Raghav Chadha आम आदमी पार्टी की ओर से, अभिषेक मनु सिंघवी ने भी एक बड़ा करारा बयान आज इस पूरे मामले पर रखा। नंबर्स जो हैं, जो आंकड़ों का गणित है, उससे शायद अरविंद केजरीवाल को कोई राहत ना मिले, कम से कम वो एक मैसेज जरूर देना चाहते हैं राज्यसभा इस्तेमाल करके।
देखिए, निश्चित तौर पर राज्यसभा जो है वो एक बड़ा राजनीतिक मंच मंच बनता दिख रहा है। और आप देखिए, अगर आप भाषण को करीब से देखें तो अभिषेक मनु सिंघवी और Raghav Chadha दोनों का जो फोकस है वो एक सैद्धांतिक विषय पर है। वो बार-बार ये कह रहे हैं कि जिस सोच के साथ दिल्ली को विशेष राज्य का दर्जा दिया गया, और विशेषकर Raghav Chadha का ये कहना कि 1977 से 2015 तक बीजेपी ने लगातार दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा देने की मांग की, अपने चुनावी मैनिफेस्टो के जरिए, भाषणों के जरिए। लाल कृष्ण आडवाणी, अटल बिहारी वाजपेयी, मदन लाल खुराना, सुषमा स्वराज, अरुण जेटली जैसे नेता लगातार ये लड़ाई लड़ते रहे। और ये इस इससे उन्होंने एक कंट्रडिक्शन दिखाने की कोशिश की है बीजेपी के अप्रोच में, जहां तक दिल्ली सरकार के संवैधानिक स्टेटस का सवाल है। आ, दूसरी महत्वपूर्ण बात देखिए, आंकड़ों का आप जिक्र कर रहे थे, बहुत स्पष्ट है कि सरकार ने ये आंकड़े जुटा लिए हैं और इसीलिए अभिषेक मनु सिंघवी और Raghav Chadha दोनों ने इशारों में चेतावनी भी दी उन गैर NDA पार्टियों को जिन्होंने सपोर्ट करने का फैसला किया है, और ये कहा है कि आपको ध्यान रखना होगा, कल हमारे साथ जो हो रहा है वो आपके साथ भी हो सकता है। ये बात अभिषेक मनु सिंघवी ने भी कही, Raghav Chadha ने भी कही। और शायद इसी में इस बात का एहसास भी है कि सरकार ने आंकड़े जुटा लिए हैं बिल के समर्थन में, और इसलिए छः घंटे का समय तय किया गया है। ये बहस कम से कम आठ बजे रात तक चलेगी और मुझे लगता है अब सबसे महत्वपूर्ण ये होगा कि जो सैद्धांतिक सवाल, कानून के सवाल, जो राजनीतिक सवाल और जो राजनीतिक अंतर्विरोध का जो एक मुद्दा Raghav Chadha ने उठाया है, इस पर Amit Shah जब वो जवाब देने के लिए उठते हैं इस बहस पर, तो वो क्या आगे कहते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण होगा। पर साथ में एक और महत्वपूर्ण जानकारी भी आपको दे दूं कि आम आदमी पार्टी की तरह नेता अब ये कह रहे हैं कि इस पूरे मसले पर भले ही संसद में सरकार ने बहुमत जुटा लिया हो, लेकिन संविधान पीठ जो है सुप्रीम कोर्ट की, वो इसकी समीक्षा जल्दी ही करने वाली है। आम आदमी पार्टी के पिटीशन को स्वीकार कर लिया है संविधान पीठ ने, और जो कानूनी लड़ाई है वो संसद के बाहर भी आने वाले महीनों में जारी रहेगी।
हम्म
तो ये अब एक कानूनी लड़ाई की तैयारी जो है वो आम आदमी पार्टी ने शुरू कर दी है।
जी हिमांशु, बिल्कुल, मैं इसी पर आना था। अगली जो आप सवाल मैं पूछना चाह रहा था कि आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल के पास अब क्या ऑप्शंस बचे हैं। एक, जैसे हमने आप बात की, कानूनी लड़ाई अब लड़ेंगे, सुप्रीम कोर्ट में गए हैं, वहां पर उन्हें स्टे तो नहीं मिला, लेकिन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच इस पर सुनवाई करेगी। राजनीतिक तौर पर, क्योंकि अरविंद केजरीवाल अगर देखा जाए तो मुख्यमंत्री के तौर पर अगर अभी दिल्ली के मेयर और अरविंद केजरीवाल बिल्कुल बराबर ही खड़े हुए हैं, जिस तरीके के बिल पास होने के बाद जो पूरी स्थिति बनने वाली है।
देखिए, निश्चित तौर पर इसका जिक्र अभिषेक मनु सिंघवी ने भी किया और उन्होंने कहा कि एक ऐसा सिविल सर्विसेज अथॉरिटी सेटअप करने का प्रस्ताव लाया गया है इस बिल में, जिसमें मुख्यमंत्री होंगे, चीफ सेक्रेटरी होंगे और प्रिंसिपल सेक्रेटरी होंगे, और मुख्यमंत्री जो है उसे ब्यूरोक्रेट्स के नीचे रखा गया है और क्योंकि वो माइनॉरिटी में होगा इसलिए वो फैसले नहीं कर सकता, और जो भी सिफारिशें हैं सिविल सर्विसेज अथॉरिटी की वो पहले एलजी के पास जाएंगी और फिर एलजी के बाद फाइनल मंजूरी के लिए गृह मंत्रालय आएंगी। तो इसमें निश्चित तौर पर आम आदमी पार्टी को मुझे लगता है उनको काफ़ी अच्छे से एहसास है कि जो एक राजनीतिक लड़ाई लड़ने की कोशिश अरविंद केजरीवाल ने की 19 मई को जो अध्यादेश आया था उसके बाद से उस राजनीतिक लड़ाई में वो ज़्यादा कामयाब नहीं हो पाए। दूसरी महत्वपूर्ण बात Raghav Chadha ने एनडीटीवी से ये कहा है कि जिस दिन यह अध्यादेश आया उसके फौरन बाद हमने याचिका दायर की थी सुप्रीम कोर्ट में उसे चुनौती देने के लिए, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने उसे संविधान पीठ के हवाले किया है। और जो याचिका आम आदमी पार्टी की तरफ से जो अध्यादेश लाया गया था दिल्ली सर्विसेज ऑर्डिनेंस, उसको उसके आ, आ, विचार के लिए संविधान पीठ के उसे फॉरवर्ड कर दिया गया है और उसने एडमिट भी कर लिया है आम आदमी पार्टी की याचिका को। तो कानू, कानूनी तौर पर आम आदमी पार्टी अब ये मानकर आगे चल रही है कि इसमें उसे अब एकमात्र विकल्प जो आम आदमी पार्टी के सामने है वो है कानूनी रास्ता। और सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ में जब हियरिंग होगी तो मुझे लगता है कि जो दलीलें आम आदमी पार्टी की तरफ से उनके वकील पेश करेंगे वो काफ़ी अहम होगा, क्योंकि इस पर राजनीतिक बहस इस संसद की मंजूरी के बाद भले ही खत्म हो जाए, लेकिन जो कानूनी बहस है, जो कानूनी लड़ाई है, मुझे लगता है इस पर अभी जो मंथन है वो अभी कई महीने चलने वाला है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए हिमांशु।